Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग यहां पर NCERT History Class-11 की पाठ्यपुस्तक विश्व इतिहास के कुछ विषय कवर कर रहे हैं। आज आपका इसी क्रम में अध्याय पांचवा है। यहाँ पर हम लोग यायावर साम्राज्य से संबंधित इसके भाग एक को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। यहाँ पर हम लोग यायावर साम्राज्य के बारे में जानेंगे। सबसे पहले तो हम लोग यायावर शब्द का अर्थ जानेंगे कि यायावर का अर्थ क्या होता है। देखिए, यायावर का अर्थ होता है घुमंतु अथवा घुमक्कड़, अर्थात ऐसे लोग या ऐसे लोगों का समूह जो एक स्थान पर स्थायी निवास न करे बल्कि घूमता फिरता रहे, उसको घुमंतु, घुमक्कड़ या फिर यायावर कहा जाता है। आपके भारत में भी कुछ जनजातियां ऐसी हैं जो कि एक स्थान पर स्थायी निवास नहीं करती हैं, खास करके हिमालयी रीजन की जनजातियां हैं। जैसे हिमालयी रीजन की जनजातियों में गुज्जर हैं, बकरवाल हैं, गद्दी जनजाति के लोग हैं। तो ये लोग ऋतुओं के अनुसार ऋतु प्रवास करते हैं, कभी मैदानों में तो कभी पहाड़ों पर। तो ठीक उसी प्रकार से मध्य एशिया में भी बहुत सारी जनजातियां थीं जो कि यायावर प्रकृति की थी। तो यहाँ पर इस अध्याय में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कैसे इन घुमक्कड़ टाइप के लोगों ने मिलकर एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की है। आपके अध्याय में ही इस बात की तुलना की गई है कि इन लोगों ने इतने ज़्यादा अभियान किए थे कि सिकंदर ने भी उतने अभियान नहीं किए थे अपने जीवन में, यानी सिकंदर ने भी उतने राज्यों को विजित नहीं किया था जितने राज्यों के इन्होंने विजित किया है। इस बात की भी बात यहाँ पर चर्चा की गई है। तो यहाँ पर यायावर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे बताया गया कि यायावर साम्राज्य की जो अवधारणा है ये विरोधात्मक प्रतीत हो सकती है। कई लोगों को लगेगा कि भाई घुमक्कड़ लोग कैसे साम्राज्य स्थापित कर सकते हैं, ये विरोधात्मक प्रतीत हो सकती है, ये बात यहाँ पर बोली गई है। यह तर्क दिया जा सकता है कि यायावर लोग मूलतः घुमक्कड़ होते हैं। यह भी कहा जा सकता है कि ये सापेक्षिक तौर पर अविभेदित आर्थिक जीवन और प्रारंभिक राजनीतिक संगठन के साथ परिवारों के समूहों में संगठित होते हैं। देखिए, यहाँ पर इनकी खास विशेषता बताई गई है। पहली विशेषता ये है कि अविभेदित आर्थिक जीवन, अर्थात इन सभी की जो आर्थिक क्रियाकलाप होते हैं वो एक जैसे ही होते हैं। जैसे पशुओं को चराना, तो सभी लोग पशुओं को चराएंगे ही, परिवार का छोटे से लेकर बड़ा सदस्य जो है सभी व्यक्ति एक ही काम करेंगे, अर्थात पशुपालन करना है तो पशुपालन ही करेंगे। तो ये अविभेदित विभेदित आर्थिक जीवन है इनका। और प्रारंभिक राजनीतिक संगठन के साथ परिवारों के समूह होते हैं, यानी ये जहां भी जाते हैं तो अकेला एक व्यक्ति नहीं जाता है बल्कि इनका पूरा झुंड जाता है, पूरा इनका कबीला जाता है। तो वही बताया गया कि और प्रारंभिक राजनीतिक संगठन के साथ परिवारों के समूह में ये संगठित होते हैं, ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो देखिए, पहला पॉइंट अब आप लोग नोट कर लीजिए यहीं पर। पहले पॉइंट पे आप लिखेंगे यायावर लोग मूलतः घुमक्कड़ होते हैं। इसी में आगे विराम लगाकर ये सापेक्षिक तौर पर एक अविभेदित आर्थिक जीवन और प्रारंभिक राजनीतिक संगठन के साथ परिवारों के समूहों में संगठित होते हैं। तो ऐसे करके आप समझ जाएंगे कि यायावर का अर्थ क्या होता है और यायावर लोग किस प्रवृत्ति के होते हैं। तो ऐसे करके आपको ये अर्थ समझ में आ जाएगा। अब यहां पर बताया गया कि दूसरी ओर साम्राज्य शब्द भौतिक अवस्थितियों को दर्शाता है। साम्राज्य ने जटिल सामाजिक और आर्थिक ढांचे में स्थिरता प्रदान की और एक सुपरिष्कृत प्रशासनिक व्यवस्था के द्वारा एक व्यापक भूभागीय प्रदेश में सुचारू रूप से शासन प्रदान किया है। यहाँ पे साम्राज्य का अर्थ बताया गया है। इस साम्राज्य का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर इन्होंने बताया साम्राज्य का अर्थ ये है कि सामाजिक और आर्थिक ढांचे में स्थिरता प्रदान की है इन्होंने और एक सुपरिष्कृत प्रशासनिक व्यवस्था उभर कर सामने आई है और इसने एक व्यापक भूभागीय प्रदेश में सुचारू रूप से शासन किया है। तो ऐसे करके इन्होंने साम्राज्य का अर्थ बताया है। हालांकि साम्राज्य का अर्थ हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना हमने हमारे लिए पहला पॉइंट है। अब देखिए आगे यहाँ पर यहाँ पर जिस समुदाय की बात की गई है तो यहाँ पर मंगोलों की बात की गई है। मंगोलों में चंगेज खान, तो चंगेज खान की यहाँ पे बात की गई है। तो यहाँ पे वही कंपेयर किया गया है कि अध्याय चार में हमने इस्लामी इलाकों में राज्य निर्माण का अध्ययन किया जो अरब प्रायद्वीप की बद्दू यायावर परंपरा पर आधारित था, और इस अध्याय में एक भिन्न वर्ग के यायावरों का अध्ययन किया गया है और ये है मध्य एशिया के मंगोल, जिन्होंने तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में पार महाद्वीपीय साम्राज्य की स्थापना चंगेज खान के नेतृत्व में की। पार महाद्वीप का मतलब समझ रहे हैं, एक महाद्वीप में भी नहीं, दो महाद्वीपों में की है, यानी एक तो यूरोपीय महाद्वीप और दूसरा जो है यूरोपीय महाद्वीप के अलावा एशियाई महाद्वीप, यानी पूरा एशियाई महाद्वीप और यूरोपीय महाद्वीप, यानी एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक पहुंच गए ये लोग। इतना बड़ा साम्राज्य इन्होंने खड़ा किया है। इनका साम्राज्य जो है यूरोप और एशिया महाद्वीप तक विस्तृत था। तो यहां पर अब आप लोग क्या करेंगे, सेकंड पॉइंट लिखेंगे। यहां पर आप लिखेंगे मध्य एशिया के मंगोल ब्रैकेट में यायावर, जिन्होंने तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में पार महाद्वीपीय साम्राज्य की स्थापना चंगेज खान के नेतृत्व में की थी, नेतृत्व में की, ठीक है, ये लिख लेना, यानी लिख लेना मध्य एशिया के मंगोल ब्रैकेट में यायावर, जिन्होंने तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में पार महाद्वीपीय साम्राज्य की स्थापना चंगेज खान के नेतृत्व में की। इसी में सब पॉइंट, मंगोलों का साम्राज्य यूरोप और एशिया महाद्वीप तक विस्तृत था। तो ऐसे करके आप ये जहां पर ये जान पाए कि जो मंगोल साम्राज्य था वो यायावर साम्राज्य था, और ये पूरा अध्याय जो है मंगोल साम्राज्य पर ही केंद्रित है। तो हम यहाँ पर मंगोल साम्राज्य का विस्तृत अध्ययन करने जा रहे हैं। आगे इसके बारे में कुछ चीजें और बताई गई हैं। ऐसे बताया गया कि मंगोलों ने चंगेज खान के नेतृत्व में किस प्रकार अपनी पारंपरिक सामाजिक और राजनीतिक रीति रिवाजों को रूपांतरित करके एक भयानक सैनिक तंत्र और शासन संचालन की प्रभावी पद्धतियों का सूत्रपात किया, तो वो सब चीजें बताई गई हैं। देखिए ये जो मंगोल थे ये स्टेपी प्रदेश के निवासी थे। स्टेपी का मतलब आप जानते होंगे समशीतोष्ण जो घास के मैदान हैं उन इलाकों में रहने वाले ये लोग थे, अर्थात ठंडे इलाकों में निवास करने वाले ये लोग थे। तो ये चीजें यहां पर बताई गई हैं।
अब देखिए यहाँ कुछ चीज़ें और बताई गई, ये बताया गया जैसे स्टेपी निवासियों ने आमतौर पर अपना कोई साहित्य नहीं रचा, क्योंकि ये घुमक्कड़ी प्रवृत्ति के लोग थे तो इतना ज़्यादा इनके पास ज्ञान भी नहीं था, इतना ज़्यादा इनके पास समय भी नहीं था कि एक स्थान पर रुककर अपना साहित्य अपना इतिहास लिख पाएँ। इसलिए हमारी जो जानकारी है इनके बारे में, तो हमारे इन यायावरी समाजों का ज्ञान जो है मुख्यतः इतिवृत्तों, यात्रा वृत्तांतों और नगरीय साहित्यकारों के दस्तावेजों से हमें इनके बारे में जानकारी प्राप्त होती है, इनके इतिहास के बारे में हमें पता चलता है। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, तीसरा पॉइंट आप लिखेंगे, तीसरे पॉइंट में लिखेंगे स्टेपी निवासियों ब्रैकेट में मंगोलों। इससे समझ जाएंगे कि मंगोल कहाँ के निवासी हैं, स्टेपी प्रदेश के निवासी हैं। स्टेपी निवासियों और ब्रैकेट में मंगोलों या मंगोल, ठीक है, ऐसे करके आप समझ जाएंगे कि स्टेपी निवासी किन्हें कहा जा रहा है। तो स्टेपी निवासियों ने आमतौर पर अपना कोई साहित्य नहीं रचा, इसीलिए इन यायावरी समाजों का ज्ञान मुख्यतः इतिवृत्तों, यात्रा वृत्तांतों और नगरीय साहित्यकारों के दस्तावेजों से प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। तो यहां तक बात स्पष्ट स्पष्ट हो गई होगी कि इनके बारे में जानकारी हमें कहां कहां से मिलती है, वो आपने चीजें देख ली हैं। आगे और चीजें बताई गई हैं, आगे वही चीजें बताई गई हैं जो कि हमने अधिकांश इतिहास के बारे में पढ़ी है, चाहे वो अपने भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ी हो, अरब के इतिहास के बारे में पढ़ी हो, कहीं के भी पढ़ी हो, खास करके इतिहास लेखन यानी पूरे देश का प्राचीन समय से लेकर आधुनिक काल तक क्या क्या इतिहास रहा है, तो प्रॉपर वे में इतिहास लेखन जो है वो औपनिवेशिक शासन में ही किया गया है। औपनिवेशिक शासन में जो इतिहास लेखन किया गया है वो उन्होंने अपने हितों को साधने के लिए किया है, ताकि वो उन समाजों का अध्ययन कर पाएं जिन पर वो शासन स्थापित करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ें बताई गई हैं कि मंगोलों पर सबसे बहुमूल्य शोध कार्य औपनिवेशिक वातावरण में हुए, जो प्राय हमें सर्वेक्षण टिप्पणियों के रूप में मिलते हैं। इन्हें यात्रियों, सैनिकों, व्यापारियों और पुराविदों ने तैयार किया था, ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो ये चीज़ कॉमन है, ये लिखवाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि प्रॉपर वे में जो इन पर सर्वेक्षण हुआ है वो वास्तव में औपनिवेशिक शासन में ही हुआ है, चाहे अपने भारतीय इतिहास का हो, अरब प्रायद्वीप के इतिहास का हो, किसी भी देश का हो, प्रॉपर वे में वहां पर जो इतिहास लेखन की परंपरा है, इतिहास के सभी कालखंडों को मिलाकर औपनिवेशिक शासन में ही देखा गया है। ये बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। इसके अलावा बताया गया कि मंगोल भाषाओं, उनके समाज और संस्कृति पर अति उत्तम शोध बोरिस याकोवालेविच व्लादिमीर स्टॉव एक रूसी हैं, इन जैसे अन्य विद्वानों ने किया है। दूसरे अन्य विद्वान वेसिली व्लादिमीरोविच बार्टोल्ड, इन्होंने सोवियत विचारधारा का समर्थन नहीं किया है और खुलकर इनके बारे में लिखा है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, हालांकि हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है।
अब जैसे यहाँ चंगेज खान के बारे, देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें ऊपर रह गई हैं, वो भी मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। जैसे कई जगह पर इनको बर्बर बोला गया है, इनके लिए बर्बर शब्द इस्तेमाल किया गया है, बर्बर शब्द कई इतिहासकारों ने इन्हें बर्बर कह के संबोधित किया है। तो बर्बर जो है अंग्रेजी में इसको बारबेरियन कहते हैं, और ये शब्द कहाँ से आया है? ये शब्द यूनानी भाषा के बारबरो शब्द से उत्पन्न हुआ है, जिसका तात्पर्य होता है गैर यूनानी लोगों से है, जिसकी जिनकी भाषा यूनानियों को बेतरतीब कोलाहल यानी बर्बर, यानी अपनी भाषा में कहते नहीं कि क्या बड़बड़ा रहा है ये, तो उन्हें यूनानियों को किसी अन्य भाषा के लोग जो थे वो बेतरतीब कोलाहल वाले बर्बर टाइप लगते थे, इसलिए उन्होंने शब्द दिया बारबोरोस। तो यहां पर वही बताया गया है कि बेतरतीब कोलाहल बर्बर के समान लगती थी, तो ऐसे करके यूनानी ग्रंथों में बर्बरों का जिक्र किया गया है। उन्हें वहां पर बच्चों की तरह दिखाया गया है, अर्थात उनमें दिमाग वगैरह नहीं है, डरपोक किस्म के असमर्थ हैं, इस तरह की बातें इनके बारे में कही गई हैं। आगे बोला गया कि रोमवासियों ने बर्बर शब्द का प्रयोग जर्मन जनजातियों, गौल और हूड़ जैसे लोगों के लिए किया। चीनियों ने स्टेपी प्रदेश के बर्बरों के लिए दूसरे शब्दों का प्रयोग किया। ये सब चीजें यहाँ बताई गई हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बर्बर का अर्थ लिख लेते हैं और हमें समझ में आ जाएगा कि बर्बर क्यों कहा गया है। इन लोगों को बार बार बर्बर जनजाति, यानी अगर आप इतिहास की कोई अन्य पुस्तक पढ़ेंगे तो वहां पर भी इनको बर्बर जनजाति कह के संबोधित किया गया है। तो बर्बर जो शब्द है वो कहां से निकल कर आया है ये आपको पता होना चाहिए। तो आप लोग नोट करके यहां पर लिखेंगे, बर्बर शब्द यूनानी भाषा के बारबरो शब्द से उत्पन्न हुआ है, जिसका तात्पर्य गैर यूनानी लोगों से है जिनकी भाषा यूनानियों को बेतरतीब कोलाहल बर्बर के समान लगती थी। इसी में सब पॉइंट, रोमवासियों ने बर्बर शब्द का प्रयोग जर्मन जनजातियों, गौल और हूड़ जैसे लोगों के लिए किया। तो यहां से स्पष्ट हो जाएगा कि बर्बर शब्द कहां से निकल कर आया है और इतिहासकारों ने मंगोलों को क्यों बर्बर कहा है, ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए चंगेज खान के बारे में कुछ चीजें और हैं। तो चंगेज के विषय में सबसे प्राचीन विवरण जो है मंगकोल उन न्यूतोबियन, इसमें बताया गया कि मंगोलों के गोपनीय इतिहास जो मंगोल और चीनी भाषा में मिलते हैं एक दूसरे से अलग हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि इनका एक मंगोली भाषा में इतिहास है और एक चीनी भाषा में है, दोनों के विवरणों में अंतर है, ये बात यहाँ पे बताई गई है। इसी तरह मार्को पोलो द्वारा मंगोल राज दरबार का यात्रा वृत्तांत जो कि इतावली और लातनी भाषा में उपलब्ध है, ये भी एक दूसरे से मेल नहीं खाते हैं। यानी आप यहाँ पर ये देखेंगे क्योंकि इन लोगों का तो कोई अपना प्राचीन प्रॉपर इतिहास नहीं है, क्योंकि इन लोगों ने इतना ज़्यादा साहित्य पर ध्यान ही नहीं दिया है। इनका इतिहास जो है अन्य लोगों ने लिखा है, लेकिन उनमें भी कॉन्ट्राडिक्शन है, उनमें भी विभेद है।
चूंकि मंगोलों ने अपने बारे में स्वयं बहुत कम साहित्य रचा और विदेशी सांस्कृतिक वातावरण में रहने वाले विद्वानों ने उनके बारे में ज़्यादातर लिखा है, तो यहाँ पर यह बात बताई गई है, यानी इनके बारे में जो भी इतिहास लिखा गया है, जो भी अन्य देशों के इतिहासकारों ने इनके बारे में वृत्तांत लिखे हैं, उनमें भी विरोधाभास है। ये बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। और क्लैरिफाई इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि इन लोगों का कोई प्रॉपर, इन लोगों ने अपना आधिकारिक इतिहास लिखवाया नहीं है, इसलिए क्लैरिफाई नहीं हो सकता है। जैसे भारत में इतिहास लिखने की परंपरा रही है, प्राचीन परंपरा रही है, अशोक के टाइम से रही है, चाहे उत्कीर्ण करवा के लिखवाया हो, चाहे आपकी पांडुलिपियाँ रही हों, या फिर प्रशस्ति पत्र वगैरह रहे हों, अभिलेख रहे हों, तो हमारे यहाँ प्राचीन परंपरा रही है। लेकिन इस तरह की परंपरा हमें इन यायावरों में देखने को नहीं मिलती है। तो ये बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। अब देखिए यहाँ से भूमिका स्टार्ट हो जाती है और भूमिका में वही चीज़ें बताई गई हैं जो ऊपर बताई गई हैं, कुछ खास नहीं है, कहानी है, उस कहानी को हम पढ़ते चलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मैप को देख लेते हैं कि मंगोल साम्राज्य कहाँ से लेकर कहाँ तक फैला हुआ था, तो चीज़ें और स्पष्ट हो जाएंगी। देखिए ये आप मैप देख पा रहे हैं, यूरोप और एशिया का मैप है। तो इनका साम्राज्य जो है यहाँ से लेकर इन लगभग इन्होंने आधे से अधिक यूरोप को कवर कर दिया है और पूरा एशिया, एशिया में जो दक्षिणी एशिया वाला पोर्शन है, खास करके भारत वाला पोर्शन है, ये बचा रहा है और ऊपर उत्तरी एशिया यानी कि हल्का सा रूस का हिस्सा बच गया, बाद बाकी पूरा इनका जो हिस्सा है ये कवर कर लिया इन्होंने। तो आप देख पा रहे हैं कितना विशाल साम्राज्य इन्होंने स्थापित किया था। यहाँ पर भूमिका में बताया गया है तेरहवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में यूरो एशियाई महाद्वीप के महान साम्राज्यों ने मध्य एशिया के स्टेपी प्रदेश में एक नई राजनीतिक शक्ति के अभ्युदय के एक बड़े खतरे का अनुभव किया है। चंगेज खान, तो इसने मंगोलों को संगठित किया है, इसकी मृत्यु बारह सौ सत्ताईस में हुई है, ये बात यहाँ पे बताई गई है। तो चंगेज खान ने वहां के जो यायावर समुदाय के लोग थे मंगोल, उनको संगठित किया है। इसके बारे में कुछ चीजें और बताई गई हैं। उसे ईश्वर से विश्व पर शासन करने का आदेश प्राप्त था। देखिए ऐसी बातें अपने शासक जो हैं अपने इर्द गिर्द इसलिए फैलाते हैं ताकि लोग उन पर विश्वास करें, लोग उनसे जुड़ते चले जाएं। इसलिए इसने भी ऐसी बातें फैलाई कि उसे ईश्वर ने विश्व पर शासन करने का आदेश दिया है, आप उसका साथ दीजिए। यानी अपने लोगों को संगठित करने के लिए इस तरह की इसने बातें फैलाई हैं। यद्यपि उसका अपना जीवन मंगोल जातियों पर कब्जा जमाने में और साम्राज्य संलग्न क्षेत्र जैसे उत्तरी चीन, तूरान, ट्रांसऑक्सियाना, अफगानिस्तान, पूर्वी ईरान, रूसी स्टेपी प्रदेशों के विरुद्ध युद्ध अभियानों के नेतृत्व और प्रत्यक्ष संचालन में बीता है, लेकिन उसके वंशजों ने इस क्षेत्र को आगे जाकर चंगेज खान के स्वप्न को सार्थक किया है और दुनिया के सबसे विशाल साम्राज्य का निर्माण किया है। यानी कहने का मतलब ये था, शुरुआत में तो ये लोग अपने जो अन्य जो कबीले थे उन पर ही आक्रमण करते रहते थे, लेकिन बाद के समय में इन्होंने क्या किया है, अपने जो भी कबीले थे उन सबको संगठित किया है और बाद में अपने आसपास के जो संलग्न क्षेत्र थे जैसे उत्तरी चीन है, तूरान है, अफगानिस्तान है, इन पर भी आक्रमण किए हैं। इसका सपना था, चंगेज खान का सपना था कि दुनिया के विशाल क्षेत्र पर अपना शासन स्थापित करे, तो उसका सपना जो है उसके वंशजों ने आगे चलकर पूरा किया है और एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया है। ये बात यहाँ पर बताई गई है।
चंगेज खान के आदर्शों के मुताबिक उसके पोते मौन के, इसने फ्रांस के शासक लुई नौवें को चेतावनी भी दी है कि स्वर्ग में केवल एक शाश्वत आकाश है और पृथ्वी का केवल एक अधिपति चंगेज खान स्वर्गपुत्र। तो आगे इसके बारे में वही सब चीज़ें व्याख्यान के तौर पर की कही गई हैं। हमारे लिए इतना ही इंपॉर्टेंट था, तो यानी कह सकते हैं धमकी देने का तरीका भी आप समझ सकते हैं ये किस तरह से उसका इज्जत यहाँ पर कायम थी। चंगेज खान की इज्जत जो थी लोगों की, इन लोगों के बीच में कैसे कायम थी, उसको स्वर्गपुत्र की संज्ञा दी है इन लोगों ने। चंगेज खान के एक दूसरे पोते बाटू ने, जिसका समय बताया गया बारह सौ छत्तीस से लेकर बारह सौ इकतालीस, इसके अभियानों में रूस की भूमि को मॉस्को तक रौन डाला है और पोलैंड हंगरी पर विजय प्राप्त कर वियना के बाहर पड़ाव डाल दिया है। यानी आप समझ सकते हैं इसने कहां से कहां तक अभियान किए हैं। इसने रूस की भूमि को यानी मॉस्को तक रौन डाला है और पोलैंड हंगरी पर विजय प्राप्त करके वियना के बाहर पड़ाव डाल दिया है। इसके अलावा जो चीन का अधिकांश भाग है, तो चीन का अधिकांश भाग मध्य पूर्व एशिया और यूरोप पर यह मानने लगे, यानी चीन के अधिकांश भाग मध्य मध्य पूर्व एशिया और यूरोप ये मानने लगे हैं कि चंगेज खान की आबाद दुनिया पर विजय ईश्वर का गुस्सा है और यह कयामत के दिन तक की शुरुआत है। देखिए कहने का मतलब ये है यहाँ पर शब्द का, क्योंकि इतने ज़्यादा बर्बर प्रवृत्ति के लोग थे, जहाँ भी जाते थे अच्छा खासा नरसंहार होता था, पूरे के पूरे शहर उजड़ जाते थे। तो ऐसा माना जाता था कि चीन के जो अधिकांश लोग हैं या फिर मध्य पूर्व एशिया के अन्य इलाकों के छोटे छोटे जो शासक थे वो ये मानते थे कि चंगेज खान को क्यों भेजा गया, चंगेज खान को इसलिए भेजा गया है ताकि ईश्वर उसके जरिए अपना गुस्सा निकाल सके, ऐसा कहा जाने लगा था, ऐसी कहावतें कही जाने लगी थी। तो ये बात यहाँ पर बोली गई है। यहाँ पर बुखारा पर कब्जा का जिक्र किया गया है। परवर्ती तेरहवीं शताब्दी के ईरान के मंगोल शासकों के एक फारसी इतिवृत्तकार जुवैनी ने 1220 ईस्वी में बुखारा की विजय का वृत्तांत दिया है। जुवैनी के कथानुसार बताया गया कि नगर की विजय के बाद चंगेज खान जो है उत्सव मैदान में गया है, जहां पर नगर के धनी व्यापारी एकत्रित थे उन और उसने उन सभी को संबोधित किया है। इसने कहा है कि अरे लोगों, तुम्हें यह ज्ञात होना चाहिए कि तुम लोगों के तुम लोगों ने अनेक पाप किए हैं और तुम में से जो अधिक संपन्न लोग हैं उन्होंने सबसे अधिक पाप किए हैं। अगर तुम मुझसे पूछो कि इसका मेरे पास क्या प्रमाण है, तो इसके लिए मैं कहूंगा कि मैं ईश्वर का दंड हूं। अर्थात चंगेज खां भी रियलाइज कर रहा है कि वास्तव में मैं इतना बर्बर टाइप का हूं कि मैं आपको सजा दूंगा और आपका जो मैंने राज्य जीता है, आपका जो इलाका जीता है, तो जब इलाका जीतने में कत्लेआम ये करते थे तो वास्तव में ईश्वर का दंड ही था वो, क्योंकि इतनी बुरी तरह से लोगों को मारते थे, काटते थे और राज्य को हत्या लेते थे, तो अपने आप में लोग भी कहते थे और ये भी रियलाइज करने लगा था कि वास्तव में एक दंड ही है, मैं मुझे जो है ईश्वर ने जो है इन लोगों को दंड देने के लिए ही बनाया है। ये चीज़ें ये भी रियलाइज करने लगा था। तो ये चीज़ यहाँ पर भी बताई गई है।
आगे बताया गया है जो चीज़ मैंने स्टार्टिंग में बोली थी कि मंगोलों ने किस प्रकार अपने साम्राज्य का निर्माण किया और दूसरे यानी विश्व विजेता सिकंदर की उपलब्धियों का को बौना बना दिया, ये भी एक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है यहाँ पर। पूर्व औद्योगिक काल में जब प्रौद्योगिकी संचार व्यवस्था अपर्याप्त थी और ये लोग समझ सकते हैं कि आज से 800 साल पहले इतने विशाल क्षेत्र पर कैसे साम्राज्य स्थापित कर पाए, कैसे उसे नियंत्रित कर पाए, ये भी अपने आप में सोचने वाली बात है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इसमें सोचने के लिए छोड़ दी गई हैं। हालांकि चैप्टर की स्टार्टिंग यहाँ से नहीं हो रही, ये तो पूरी भूमिका भूमिका थी। चैप्टर की वास्तविक स्टार्टिंग जो है अब यहाँ से होती है। अब आपकी हेडिंग पड़ेगी मंगोलों की सामाजिक और राजनीतिक पृष्ठभूमि, ये आपकी हेडिंग है। तो ऊपर हमने तीन पॉइंट लिख लिए हैं, अब यहां पर तीन से आगे बढ़ेंगे। मंगोल जो थे, मंगोल विविध जन समुदाय का एक निकाय था। ये लोग पूर्व में तातार, खितान और मंचू लोगों से और पश्चिम में तुर्की कबीलों से भाषागत समानता होने के कारण परस्पर संबद्ध थे। यहाँ पे मतलब बताया गया कि मंगोल जो थे, मंगोल वास्तव में, मंगोल तो पूरा क्षेत्र का नाम है, जैसे आज मंगोलिया के नाम से जाना जाता है, तो उस क्षेत्र में जो भी जनजातियां निवास करती थी, जो भी यायावर प्रकृति के लोग थे, उन सभी को मंगोल बोला गया है। यहाँ पर यह ध्यान देना, मंगोल कोई एक व्यक्ति नहीं है, मंगोल कोई एक जनजाति भी नहीं है, बल्कि उस प्रदेश में जितने भी जनजाति वाले लोग थे उन सबके लिए सामूहिक रूप से इस्तेमाल होने वाला शब्द है मंगोल। तो मंगोल कौन है? मंगोल विविध जनसमुदाय का एक निकाय था और ये लोग जो थे पूर्व में तातार, खितान और मंचू लोगों से और पश्चिमी में तुर्की कबीलों से भाषागत समानता होने के कारण परस्पर संबद्ध थे। इनमें से कुछ मंगोल जो थे वो पशुपालक थे और कुछ शिकारी संग्राहक थे। तो यहां पर अब आप लोग क्या करेंगे, चौथा पॉइंट आप नोट करेंगे और चौथे पॉइंट में आप यहां से लेकर यहां तक आप नोट डाउन कर लेंगे, यानी यहां से लेकर मंगोल विविध जन समुदाय का निकाय था और यहां तक परस्पर संबद्ध थे, यहां तक नोट कर लिया होगा। चौथा पॉइंट अब आप लोग यहां से लेकर यहां तक नोट डाउन करेंगे। अब इसी में ही, यानी सभी लोग तो लड़ाके नहीं थे, कुछ लोग, कुछ मंगोल जो थे वो पशुपालक थे और कुछ जो थे शिकारी संग्राहक थे। ये चौथे का पहला सब पॉइंट हो जाएगा, चौथे का पहला सब पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए पशुपालन में ये क्या करते थे, पशुपालक घोड़ों, भेड़ों और कुछ हद तक अन्य पशुओं जैसे बकरी और ऊंटों को भी पालते थे। उनका यायावरीकरण मध्य एशिया की चारण भूमि में हुआ, जो कि आज के आधुनिक मंगोलिया राज्य का भूभाग है। यानी ये इनकी जो घुमक्कड़ी वाली जो प्रवृत्ति है, इनकी जो मूल भूमि है वो कहाँ पर है, चारण भूमि कहाँ है, स्टेपीज प्रदेश है, जो कि आधुनिक मंगोलिया राज्य का भूभाग है। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इनका सेकंड सब पॉइंट आप और नोट डाउन करेंगे। इसमें लिखेंगे उनका यायावरीकरण मध्य एशिया की चारण भूमि यानी स्टेपीज में हुआ, जो कि आज के आधुनिक मंगोलिया राज्य का भूभाग है। इससे समझ में आ जाएगा कि ये लोग वर्तमान में किस देश से बिलोंग करते हैं। तो वर्तमान में इनका जो अगर मूल देश देखा जाए अभी प्रेजेंट में तो मंगोलिया है।
मंगोलिया की विशेषताएं बताई गई हैं कि मंगोलिया की जो जियोग्राफी है, भूगोल है, उसके बारे में बताया गया है। बताया गया कि इस क्षेत्र का परिदृश्य आज जैसा ही अत्यंत मनोरम था और क्षितिज अत्यंत विस्तृत और लहरिया मैदानों से घिरा था। इसके पश्चिमी भाग में अल्ताई पहाड़ों की बर्फीली चोटियां थीं। दक्षिण भाग में शुष्क गोबी का मरुस्थल, इसके उत्तर और पश्चिम क्षेत्र में ओनोन और सेलेंगा जैसी नदियां और बर्फीली पहाड़ियों से निकले सैकड़ों झरने, तो इनके पानी से सिंचित हो रहा था। यानी कहने का मतलब क्या है कि स्टेपीज प्रदेश में खाद्यान्न, खास करके जानवरों के खाने पीने का जो घास है वो अच्छी खासी थी। यानी पशुचारण के लिए यहाँ अनेक हरी घास के मैदान प्रचुर मात्रा में छोटे मोटे शिकार अनुकूल ऋतुओं में उपलब्ध हो जाते थे। इसमें आगे और बताया गया है कि शिकारी संग्राहक लोग पशुपालक कबीलों के आवास क्षेत्र के उत्तर में साइबेरियाई वनों में रहते थे। यानी जो शिकारी संग्राहक लोग थे इनमें से वो कहाँ पर रहते थे? जो पशुपालक कबीले थे उनके आवास क्षेत्र के उत्तर में रहते थे। यानी इनका आवास था उसके उत्तर में ये लोग रहते थे साइबेरियाई के वनों में। यानी ये पूरा इलाका ठंडा इलाका है, तो वहां पर इनका भी निवास है, शिकारी संग्राहकों का भी निवास था। जैसा कि आपने ऊपर ही स्टार्टिंग में ही देख लिया है चौथे पॉइंट में ही, चौथे के सब पहले सब पॉइंट में कि कुछ मंगोल पशुपालक थे, कुछ शिकारी संग्राहक थे। तो सभी शिकारी संग्राहक नहीं थे, जो शिकारी संग्राहक टाइप के लोग थे वो उत्तर में रहा करते थे। तो यहां पर अब आप लोग, यहां पर आप लिखेंगे चौथे का थर्ड सब पॉइंट, इसमें लिखेंगे शिकारी संग्राहक लोग पशुपालक कबीलों के आवास क्षेत्र के उत्तर में साइबेरियाई वनों में रहते थे, साइबेरियाई वनों में रहते थे। यहां तक आपने लिख लिया होगा। अब देखिए यहाँ ये कंपेयर भी करके बताया गया, कंपेयर में बता करके बताया गया कि ये लोग जो थे, यानी कि जो कृषक लोग थे, कृषक से मतलब सॉरी कृषक मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर, यानी शिकार पद्धति पर जीवन व्यतीत करने वाले शिकारी संग्राहक जो लोग थे, तो ये पशुपालक लोगों की तुलना में अधिक गरीब होते थे और ग्रीष्मकाल में पकड़े गए जानवरों की खाल के व्यापार से अपना जीविकोपार्जन करते थे। यानी कि शिकारी संग्राहक लोग काफी गरीब थे, पशुपालकों की तुलना में काफी गरीब होते थे। तो देखिए यहाँ पर आपने क्या किया, चौथे का थर्ड सब पॉइंट बनाया है। तो चौथे का थर्ड सब पॉइंट ना बनाकर आप लोग क्या करें, यहाँ पर इसको पांचवा पॉइंट कर दें, जिससे कि मैं इसमें कुछ पॉइंट और भी ऐड करवाऊं तो ये चौथे पॉइंट में मिक्स ना हो जाए। तो ये पांचवा पॉइंट आप कर दें। यहाँ पर यहाँ पर आप लिखेंगे ये लोग पशुपालक लोगों की तुलना में अधिक गरीब होते थे और ग्रीष्मकाल में पकड़े गए जानवरों की खाल के व्यापार से अपना जीविकोपार्जन करते थे। ये पांचवें का पहला सब पॉइंट हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें और बताई गई हैं, चारण क्षेत्र की बताई गई, यानी पशुपालक जो लोग हैं उनके बारे में बताया गया है। जो चारण क्षेत्र हैं, खास करके स्टेपी की जो घास भूमियाँ हैं, तो चारण क्षेत्र में साल की सीमित अवधियों में ही कृषि करना संभव था, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं मंगोलिया जो है उच्च अक्षांश में पड़ता है, तो वहाँ पर शीत ऋतु है जो है वो लंबे समय तक रहती है। तो इसी वजह से जो मंगोल हैं, तो मंगोल ने, मंगोलों ने कृषि कार्य को नहीं अपनाया था। इनका जो प्रमुख पेशा जो था वो कृषि कार्य नहीं था, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, छठवां पॉइंट अब आप लिखेंगे, इसमें लिखेंगे चारण क्षेत्र में, चारण क्षेत्र में साल की सीमित अवधियों में ही कृषि करना संभव था, इसलिए मंगोलों ने कृषि कार्य को नहीं अपनाया। ये बात स्पष्ट हो गई, यानी इनका प्रमुख पेशा कृषि कार्य नहीं था। अब देखिए मंगोलों के बारे में और चीज भी आप यहां पर देखेंगे, जब इनका कृषि प्रमुख पेशा नहीं था तो इसकी वजह से इनकी कोई अर्थव्यवस्था का निर्माण नहीं हो पाया, क्योंकि अधिकांश समाज जो था पशुपालक और शिकारी संग्राहक समाज था, तो इस वजह से कोई घनी अर्थव्यवस्था, घनी आबादी वाला क्षेत्र नहीं यहाँ पर बन पाया और कोई महत्वपूर्ण नगर भी उभर कर यहाँ पर नहीं निकल पाया। ये बात भी यहाँ पर देखने को मिलती है। मंगोल जो होते थे वो तंबुओं और जरों में निवास करते थे। जर मतलब क्या है, जो जानवरों की खाल टाइप होती है उससे जो तंबू बना लेते हैं उसको जर बोलते हैं। और अपने पशुधन के साथ शीतकालीन निवास स्थल से ग्रीष्मकालीन चारण भूमि की ओर चले जाते थे। तो यहाँ पर अब आप लोग छठवें का पहला सब पॉइंट आप लिखेंगे, मंगोल जो थे मंगोल तंबुओं और जरों में निवास करते थे और अपने पशुधन के साथ शीतकालीन निवास स्थल से ग्रीष्मकालीन चारण भूमि की ओर चले जाते थे। ये छठवें का पहला सब पॉइंट हो जाएगा। आगे यहाँ बताया गया है नरजातीय और भाषाई संबंधों ने मंगोल लोगों को परस्पर जोड़ रखा था, पर उपलब्ध आर्थिक संसाधनों में कमी होने के कारण उनका समाज अनेक पितृपक्षीय वंशों में विभाजित था। देखिए नृजाति का मतलब क्या है? देखिए नृजातीय एक ऐसा साझा नस्ली, जनजाति या सांस्कृतिक समूह है जो किसी जनसंख्या में आसानी से पहचान जा, लिया जा सके। तो इनके लिए सामूहिक पहचान इनकी क्या है? नृजातीय मंगोली हैं, यानी मंगोल प्रदेश से आते हैं तो मंगोली हैं, तो वहां पर जितनी भी जनजाति होंगी उनकी एक सामूहिक नृजातीय पहचान मंगोली है। तो वही चीज़ है कि नृजातीय और भाषाई संबंधों ने मंगोल लोगों को परस्पर जोड़ रखा था, लेकिन यहाँ पर आर्थिक संसाधनों की कमी थी, इसकी वजह से इनका समाज कैसा था? पितृपक्षीय था। पितृपक्षीय का मतलब ये था कि इनमें जो भी वयस्क नर होते थे वो अपना परिवार चलाते थे, अर्थात इन लोगों को लड़ाई भी लड़नी पड़ती थी, अन्य प्रदेशों पर आक्रमण भी करना पड़ता था, यानी अपने संसाधन जुटाने के लिए अन्य प्रदेशों पर धाबे भी बोलते थे। तो इसलिए इनका समाज जो था वो पितृपक्षीय था। ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब सातवां पॉइंट लिखेंगे, यानी बताने बताने से काम नहीं चलेगा, लिखना पड़ेगा आपको। तो अब आपका सातवां पॉइंट आएगा यहाँ पर। सातवें पॉइंट में आप यहां से लेकर यहां तक नोट डाउन कर लेंगे।
तो ऐसे आपको समझ में आ जाएगा कि समाज कैसे जुड़ा हुआ था और समाज में किस प्रकार का समाज था, पितृ पितृसत्तात्मक था या फिर मातृसत्तात्मक था। तो इनका समाज जो था पितृसत्तात्मक था या पितृपक्षीय था। तो ये आपका सातवां पॉइंट हो जाएगा। आगे यहाँ कुछ चीज़ें और बताई गई हैं। देखिए, धनी परिवार विशाल होते थे, उनके पास अधिक संख्या में पशु और चारण भूमि होती थी और इसी वजह से अनेक छोटे छोटे जो समुदाय होते थे छोटे छोटे जो अन्य लोग होते थे, वो उनके फॉलोअर बन जाते, अनुयायी बन जाते थे और उनका अधिक दबदबा भी होता था। समय समय पर जो प्राकृतिक आपदाएं आई हैं, जैसे भीषण शीत ऋतु के दौरान जो एकत्रित की गई सामग्री है, इसके भंडार खाली हो जाते थे या फिर कई बार वर्षा नहीं हुई तो घास के मैदान सूख गए हैं, चरागाहों के लिए इन्हें भटकना पड़ रहा है। तो ऐसी स्थिति में इनके संघर्ष होते थे। इनके संघर्ष किससे होते थे? तो धनी परिवार होते थे। धनी परिवारों ने क्योंकि जो भी संसाधन थे संचित कर रखे थे, इसलिए जिनके पास संसाधन नहीं थे, जिनके पास राशन नहीं था, अपने पशुओं को खिलाने के लिए चारा नहीं था, वो लोग इनसे संघर्ष करते थे। पशुधन को प्राप्त करने के लिए वे लूटपाट भी करते थे। प्राय परिवारों के समूह आक्रमण करने और अपनी रक्षा करने हेतु अधिक शक्तिशाली और संपन्न कुलों से मित्रता कर लेते थे और परिसंघ बना लेते थे। यानी कि ये लोग पशुधन को प्राप्त करने के लिए लूटमार भी करते थे और इनके जो परिवारों के समूह जो होते थे आक्रमण करने के लिए, अपनी रक्षा करने के लिए जो अन्य कुल हैं उनसे क्या करते लेते थे, मित्रता भी कर लेते थे और एक बड़ा परिसंघ बना लेते थे। तो ये बात भी इनकी निकल कर आ रही है यहाँ पर। तो हम लोगों ने सातवां पॉइंट लिख लिया है। सातवें का पहला सब पॉइंट अब आप लोग लिखेंगे कि ये लोग ये पशुधन को प्राप्त करने के लिए लूटपाट भी करते थे। इसी में सब पॉइंट प्राय परिवारों के समूह आक्रमण करने, ये आपका सेकंड सब पॉइंट हो जाएगा, और अपनी रक्षा करने हेतु अधिक शक्तिशाली और संपन्न कुलों से मित्रता कर लेते थे और परिसंघ बना लेते थे। अब देखिए यहाँ बताया गया कि मंगोल और तुर्की कबीलों को मिलाकर चंगेज खान द्वारा जो बनाया हुआ परिसंघ है, ये पांचवीं शताब्दी के अट्टीला, जो कि इसकी मृत्यु हुई चार सौ तिरपन ईस्वी में, इसके द्वारा बनाए गए परिसंघ के बराबर था, यानी काफी बड़ा परिसंघ था। अट्टीला के बनाए परिसंघ के विपरीत चंगेज खान की जो राजनीतिक व्यवस्था थी बहुत अधिक स्थायी थी, यानी कि जो अट्टीला का परिसंघ था उसकी राजनीतिक व्यवस्था जो थी वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थी, जबकि इनकी काफ़ी स्ट्रांग थी। आगे बताया गया है कि यहाँ पे बताया गया है कि यह व्यवस्था इतनी स्थायी थी कि चीन, ईरान और पूर्वी यूरोपीय देशों की उन्नत शस्त्रों से लैस विशाल सेनाओं का मुकाबला करने में ये सक्षम थी, यानी इतनी ज़्यादा स्ट्रांग व्यवस्था चंगेज खान ने डेवलप की थी। तो यहाँ पर अब आप लोगों का आठवां पॉइंट आएगा और आप लिखेंगे मंगोल और तुर्कों तुर्की कबीलों को मिलाकर चंगेज खान द्वारा बनाया गया परिसंघ पांचवी शताब्दी के अट्टीला द्वारा बनाए गए परिसंघ के बराबर था। तो आपने ये लिख लिया होगा। इसी में सब पॉइंट, चंगेज खान की राजनीतिक व्यवस्था बहुत अधिक स्थायी रही और यह तथा लगा देना, तथा तथा चीन, ईरान और पूर्वी यूरोपीय देशों की उन्नत शस्त्रों से लैस विशाल सेनाओं का मुकाबला करने में सक्षम थी। तो ये आपका आठवें का सब पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए इनके व्यापार के बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है कि इनका व्यापार कैसे होता था। तो बताया गया है कि वास्तव में स्टेपी क्षेत्र में संसाधनों की कमी के कारण मंगोलों और मध्य एशिया के यायावरों को व्यापार और वस्तु विनिमय के लिए उनके पड़ोसी चीन के स्थायी निवासियों के पास जाना पड़ता था और यह व्यवस्था दोनों पक्षों के लिए लाभकारी होती थी। यायावर कबीले खेती से प्राप्त उत्पादों और लोहे के उपकरणों को चीन से लाते थे और घोड़े, फर और स्टेपी में पकड़े गए शिकार का विनिमय करते थे। यानी यहाँ पर दोनों के बीच में आदान प्रदान होता था। कुछ चीज़ें ये चीन से लेकर आते थे और कुछ चीज़ें ये चीन को निर्यात भी करते थे। तो अब आपका नौवां पॉइंट आएगा और नौवें पॉइंट में आप यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट डाउन कर लेंगे। इससे समझ में आ जाएगा कि इनका जो व्यापार था वो अधिकांश से चीन से चलता था। कि यायावर कबीले खेती से प्राप्त उत्पादों और लोहे के उपकरणों को चीन से लाते थे और घोड़े, फर, फर का मतलब वही जो पशुओं के ऊपर की जो नरम खाल होती है वही फर होता है। फर और स्टेपी में पकड़े गए शिकार का ये विनिमय करते थे। कई बार क्या है कि यहाँ पर वो भी जिक्र किया है, कई बार तनाव का सामना हो जाता था, दोनों पक्ष अपनी अपनी बात पर अड़ गए हैं तो ऐसे में मारकाट भी होती थी, सैनिक कार्रवाई भी कर बैठते थे। कई बार क्या था कि जब ये व्यापारिक संबंध नाकाम हो रहे हैं तो लूटपाट करने लगते थे। ये सब चीज़ें होती थी, आम बात थी यहाँ पर। अब देखिए इनमें कुछ चीज़ें और बताई गई हैं। जैसे बताया गया है, जैसे जो झड़पें हुई हैं इनमें आपस में सीमावर्ती झड़पों से क्या हुआ है, जो झड़ आपस में लड़ाई वगैरह हुई है उससे ये हुआ है स्थायी समाज कमज़ोर पड़ने लगे हैं। स्थायी समाज का मतलब क्या है, चीन की जो स्थायी लोग हैं जिनसे इनकी झड़प हो रही है उससे वो लोग कमज़ोर पड़ने लगे हैं। उन्होंने कृषि को अव्यवस्थित कर दिया और नगरों को लूटा है। दूसरी ओर यायावर लूटपाट कर संघर्ष क्षेत्र से दूर भाग जाते थे, जिससे उन्हें बहुत कम हानि होती थी। यानी ये लोग क्या करते थे, किसी भी नगर में लूटपाट की वहां रुकते नहीं थे, वहां से सामान लिया, धन संपदा लूटी और वहां से एकदम भाग गए। ये इनकी खास बात थी। तो इस वजह से इन्हें बहुत कम हानि उठानी पड़ती थी।
हम अपने संपूर्ण इतिहास में चीन को इन यायावरों से विभिन्न शासनकालों में बहुत अधिक क्षति पहुंची है। तो इसी वजह से आप यहाँ पर देखेंगे कि आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से ही चीन ने अपने प्रजा की रक्षा के लिए चीनी शासकों ने किलेबंदी करना स्टार्ट कर दिया था। और तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से इन लोगों ने क्या किया है, एक रक्षात्मक ढांचे का निर्माण किया है, जिसे आज ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के नाम से जाना जाता है, चीन की महान दीवार के नाम से जाना जाता है। तो इसी का परिणाम है, यानी इन आक्रांताओं को रोकने के लिए इन्होंने ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का निर्माण किया था। आपके सामने उसका चित्र भी दिया हुआ है। तो हालांकि हम लोगों का इतिहास चीन के बारे में नहीं है, हम लोग मंगोलों के बारे में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर मंगोलों के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें मंगोलों के बारे में ही फोकस रखेंगे हम लोग। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, इसी में सब पॉइंट, यानी अब आपका नौवें का सब पॉइंट आएगा, आपने नौवां पॉइंट लिख लिया है, नौवें का सब पॉइंट आएगा। इसमें आप लिखेंगे अपने संपूर्ण इतिहास में चीन को मंगोल, इन इनकी जगह मंगोल लगा देना, मंगोल यायावरों से विभिन्न शासनकालों में बहुत अधिक क्षति पहुंची। इससे आप समझ जाएंगे क्षति क्यों पहुंची होगी। क्षति पहुंचने का रीजन यही था कि जब व्यापार बिगड़ा है तो वैसे वैसे क्या ये सैन्य कार्रवाइयां करने लगी हैं, तो ऐसे करके इनको क्षति पहुंची है। अब आगे आपकी हेडिंग है चंगेज खान का जीवन वृत्त। देखिए, चंगेज खान का जन्म जो है ग्यारह सौ बासठ ईस्वी के आसपास हुआ है। आधुनिक मंगोलिया के उत्तरी भाग में ओनोन नदी के निकट हुआ था। इसका प्रारंभिक नाम जो था वो तेमुजिन था। इसके पिता का नाम येसुजेई और ये कियात कबीले का मुखिया था। यह एक परिवारों का समूह था। कियात कबीला जो था वो परिवारों का समूह था और बोरजिगित कुल से संबंधित था, यानी पूरा कबीला जो था वो बोरजिगित कुल से संबंधित था। इसके पिता की अल्पायु में ही हत्या कर दी गई थी। इसकी माता जो है ओलुन इके, इन्होंने तेमुजिन और इसके सगे और सौतेले भाइयों का लालन पालन बड़ी कठिनाई से किया है। एक घटना यहाँ पर और घटित होती है। ग्यारह सौ सत्तर के दशक में इस तेमुजिन का अपहरण करके इसको दास बना लिया गया। तो जब बाद में दास प्रथा से मुक्त हुआ है, उसके बाद इसने विवाह किया है, लेकिन विवाह के बाद इसकी पत्नी बोर्टे है, तो उस पत्नी को भी बाद में अपहरण करके दास बना लिया गया है। तो अपनी पत्नी को छुड़ाने के लिए इसने लड़ाई भी लड़ी है। तो ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो अब आप लोग क्या करेंगे, दसवां पॉइंट नोट करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे चंगेज खान का जन्म ग्यारह सौ बासठ ईस्वी के आसपास आधुनिक मंगोलिया के उत्तरी भाग में ओनोन नदी के निकट हुआ था। इसका प्रारंभिक नाम तेमुजिन था। यह आपका दसवां पॉइंट हो जाएगा। दसवें का पहला सब पॉइंट अब आप यहां पर लिखेंगे, उसके पिता का नाम येसुजेई था, जो कियात कबीले का मुखिया था और यह एक परिवारों का समूह था और बोरजिगित कुल से संबंधित था। यानी कियात कियात कबीला जो था किस कुल से संबंधित था, बोरजिगित कुल से संबंधित था। तो आपको यहां पर दो चीजें याद रखनी है। पहली बात, इसके कबीले का नाम, कबीले का नाम कियात है, इसके कुल का नाम जो है बोरजिगित है।
इसके बाद आपका दस का सेकंड सब पॉइंट यहाँ पर आएगा। सेकंड सब पॉइंट में आप लिखेंगे, ग्यारह सत्तर के दशक में तेमजिन का अपहरण कर उसे दास बना लिया गया। आगे, अब देखिए यहाँ आगे बताया गया विपत्ति के वर्षों में इसके कौन कौन मित्र रहे हैं। तो नवयुवक बोघुरचू इसका पहला मित्र था, इसका सगा भाई जम्मू का, ये भी इसका एक और विश्वसनीय मित्र था। तेमजुन ने जो है कैराइट लोगों के शासक हैं, इसके सगे चाचा हैं, अपने पिता के विरुद्ध सगे भाई तुगरिल उर्फ़ ओंग खान के साथ पुराने रिश्तों की पुनर्स्थापना की है। तो ये बात भी यहाँ बताई गई है। तो यहाँ पर आपने क्या किया, दस का सेकंड सब पॉइंट लिख लिया है। अब दस का थर्ड सब पॉइंट आप लिखेंगे, नवयुवक बोघुरचू उसका प्रथम मित्र था। सेकंड सब पॉइंट, सॉरी दसवें का चौथा सब पॉइंट, उसका सगा भाई जम्मू का भी उसका एक और विश्वसनीय मित्र था। इसी में पांचवा सब पॉइंट, तेमुजिन ने कैराइट लोगों के शासक और अपने पिता के सगे भाई तुगरिल उर्फ़ ओंग खान के साथ पुराने रिश्तों की पुनर्स्थापना की। तो आपका ये दसवें का पांचवा सब पॉइंट हो जाएगा। अब इनका जो भाई है जम्मू का, जो कि इसका मित्र भी था, बाद में इसका शत्रु बन गया है। तो जम्मू का को पराजित करने के बाद तेमुजिन में और साहस आ गया है, वो कहानी यहाँ पर बताई गई है। तो देखिए यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, ग्यारहवां पॉइंट लिखेंगे, यद्यपि जम्मू का उसका पुराना मित्र था और बाद में वह उसका शत्रु बन गया है और जम्मू का को पराजित करने में इनके जो चाचा हैं ओंग खान, इन्होंने काफी मदद की है, तो वो बात भी यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर अब आप बताया गया कि जम्मू का को पराजित करने के बाद तेमुजिन जो है इसमें काफी आत्मविश्वास आ गया है और अब इसने अन्य कबीलों के विरुद्ध युद्ध के लिए निकल पड़ा है। इनमें से उसके पिता के हत्यारे शक्तिशाली तातार कैराइट और खुद ओंग खान, जिसके विरुद्ध उसने 1203 में युद्ध लड़ा। कहने का मतलब यह है कि पहले जिस शासक की मदद ली है, बाद में इसने उसके खिलाफ ही युद्ध छेड़ दिया, ये भी यहाँ पर देखा गया है। 1206 में इसने शक्तिशाली जम्मू का और नेमन लोगों को निर्णायक रूप से पराजित करके करने के बाद तेमुजिन स्टेपी क्षेत्र की राजनीति में सबसे प्रतिभाशाली व्यक्ति के रूप में उभरा है। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपने ये चीज लिख ली होगी, ग्यारहवां पॉइंट ये वाला लिख लिया होगा। अब ग्यारहवें का सब पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है इसी में लिखेंगे आप, 1206 में शक्तिशाली जम्मू का और नेमन लोगों को निर्णायक रूप से पराजित करने के बाद तेमुजिन स्टेपी क्षेत्र की राजनीति में सबसे प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उभरा। तो ये हमारे लिए काम की बात है, इससे आप समझ जाएँगे इसने अपना जो विरोधी अपना भाई उसको भी हराया है और नेमन लोगों को भी हराया है।
इसके बाद इसकी प्रतिष्ठा को मंगोल कबीले के सरदारों की एक सभा में, इसका नाम सभा सभा का नाम था कुरलताई, तो इसमें मान्यता मिली और इसे चंगेज खान, समुद्री खान या सार्वभौम शासक की उपाधि के साथ मंगोलों का महानायक घोषित किया गया। तो इसी में इसका जो है सेकंड सब पॉइंट आएगा, इसमें लिखेंगे उसकी इस प्रतिष्ठा को मंगोल कबीले के सरदारों की एक सभा यानी कुरलताई में मान्यता मिली और उसे चंगेज खान, समुद्री खान या सार्वभौम शासक की उपाधि के साथ मंगोलों का महानायक घोषित किया गया। तो यहां तक बात आपको स्पष्ट हो जाएगी। अब देखिए यहां पर कुछ चीजें और भी हैं, जैसे बारह सौ छह ईस्वी में कुरलताई से जब इसे मान्यता मिल गई है तो ये और ज़्यादा सशक्त हो गया है। तो इसने क्या किया है, इसने चंगेज खान ने मंगोल लोगों को एक सशक्त अनुशासित सैन्य शक्ति के रूप में पुनर्गठित कर लिया है। जब मान्यता मिल गई है तो उन्होंने सैन्य शक्ति को पुनर्गठित करने का प्रयास किया है। उसकी पहली मंशा जो थी वो चीन पर विजय प्राप्त करने की थी, जो उस समय तीन राज्यों में विभक्त था। यानी कि इसने क्या किया, जब कुरलताई से मान्यता मिल गई है उसके बाद इसने सबसे पहला टारगेट इसके सामने चीन था, और चीन उस समय तीन राज्यों में डिवाइड था, जिनमें से इसके उत्तर पश्चिमी प्रांत में तिब्बती मूल के सिया लोग रहते थे, जर्चेन लोगों के चिन्ह राजवंश जो पैकिंग से उत्तरी चीन क्षेत्र का शासन चला रहे थे, सुंग राजवंश जिनके आधिपत्य में दक्षिणी चीन था। तो ऐसे करके फिर बाद में क्या किया, बाद में उन्होंने अभियान किया इनके खिलाफ। बारह सौ नौ में सी सिया यानी जो लोग उत्तर पश्चिमी प्रांत में रह रहे थे उनको परास्त किया है। बारह सौ तेरह में चीन की महान दीवार को अतिक्रमण किया है इसने। बारह सौ पंद्रह ईस्वी में पैकिंग नगर यानी कि पैकिंग नगर जर्चेन लोगों की जो राजधानी थी उस पर इसने कब लूटा है उसको। चीन वंश के विरुद्ध इसने, इसने जो है बारह सौ चौंतीस तक लंबी लड़ाई लड़ी है। तो ऐसे करके सारी चीजें यहाँ पर जिक्र किया गया है, कितने लंबे अभियान इसने करे हैं। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, बारहवां पॉइंट आप लिखेंगे, इसमें लिखेंगे चंगेज खां की पहली मंशा चीन पर विजय प्राप्त करने की थी, जो उस समय तीन राज्यों में विभक्त था। कौन कौन से तीन राज्य थे? पहला, इसमें पहला सब पॉइंट लिखेंगे, पहला कौन सा था? उत्तर पश्चिमी प्रांत का सीसिया, उत्तर उत्तर पश्चिमी प्रांत के तिब्बती मूल के सीसिया लोग। सेकंड, जर्चेन लोगों के चिन राजवंश, यानी कि उत्तरी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र में जर्चेन लोगों के चिन राजवंश। थर्ड, दक्षिणी चीन में सुंग राजवंश। यहां तक बात स्पष्ट, स्पष्ट हो गई है। अब देखिए तेरहवां पॉइंट अब आप यहां पर आप इसके बाद आएंगे, इसमें लिखेंगे बारह सौ नौ में चंगेज ने सीसिया लोगों को परास्त किया। इसी में आगे बारह सौ तेरह ईस्वी में उसने चीन की महान दीवार का अतिक्रमण किया। इसमें सब पॉइंट बारह सौ पंद्रह ईस्वी में पैकिंग नगर को लूटा गया। इसी में आगे, इसी में अब आप क्या करेंगे, ये पैकिंग नगर को लूटा गया, ये आपका पहला सब पॉइंट है। सेकंड सब पॉइंट में चीन वंश के विरुद्ध, चीन वंश के विरुद्ध उस क्षेत्र के सैनिक मामले अपने अधीनस्थों की देखरेख में छोड़कर बारह सौ सोलह में मंगोलिया स्थित इन चंगेज खान बारह सौ सोलह में मंगोलिया में अपनी मातृभूमि में लौट आया है। ऐसे करके आप लिख लेना, तो ये तेरह का सेकंड सब पॉइंट हो जाएगा। आगे यहाँ बताया गया है बारह सौ अठारह ईस्वी में करा खिता की पराजय के बाद जो चीन के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित तिएनसान की पहाड़ियों को नियंत्रित करती थी, मंगोलों का साम्राज्य अमूदरिया, तूरान और ख्वारज्म राज्यों तक प्रस्तुत हो गया है। यहाँ पर एक व्यक्ति का नाम और लिया गया है, ख्वारज्म का सुल्तान है मोहम्मद। इसने क्या किया, इसने चंगेज खान के एक दूत की हत्या कर दी है, तो इसकी वजह से चंगेज खान ने उसे बदला लिया है। तो बारह सौ उन्नीस और बारह सौ इक्कीस ईस्वी तक इन्होंने कई बड़े अभियान किए हैं, जिसके तहत इन्होंने ओट्रार, बुखारा, समरकंद, बल्ख, गुरगंज, मर्व, निशापुर और हिरात, इन सब पर इन्होंने कब्जा कर लिया है। यानी इन जो नगर हैं, इन नगरों ने इनके सम्मुख समर्पण कर दिया है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई, बताई गई हैं। तो देखिए अब आप लोग क्या करेंगे, चौदहवां पॉइंट अब आप लिखेंगे, इसमें लिखेंगे बारह सौ अठारह ईस्वी में कराखिता, कराखिता ब्रैकेट में चीन का उत्तर पश्चिमी भाग, ब्रैकेट में चीन का उत्तर पश्चिमी भाग की पराजय के बाद मंगोलों का साम्राज्य अमुदरिया, तूरान और ख्वारज्म राज्यों तक विस्तृत हो गया। इसी में सब पॉइंट बारह सौ उन्नीस और बारह सौ इक्कीस ईस्वी तक के अभियानों में बड़े नगरों Otrar, Bukhara, Samarkand, Balkh, Gurganj, Merv, Nishapur और हिरात ने मंगोल सेनाओं के सम्मुख समर्पण कर दिया। ये आपका चौदह में का पहला सब पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक चीज कहानी का जिक्र किया गया है कि जब इसने निशापुर में, निशापुर जो है ये ईरान में पड़ता है, निशापुर में घेरा डालने के दौरान जब एक मंगोल राजकुमार की हत्या कर दी गई तो चंगेज खान ने आदेश दिया कि नगर को इस तरह विध्वंस किया जाए कि संपूर्ण नगर में हल चलाया जा सके। आप समझ सकते हैं कितना क्रूर और कितना बर्बर शासक था ये।
आगे बताया गया कि मंगोल सेनाएं फिर सुल्तान मोहम्मद का पीछा करते हुए, सुल्तान मोहम्मद वही सुल्तान मोहम्मद है जिसने इस दूत का वध किया है, इसका पीछा करते हुए अजरबैजान तक चली आई हैं और क्रीमिया में रूसी सेनाओं को हराने के साथ साथ उन्होंने कैस्पियन सागर को घेर लिया है। यानी कहने का मतलब यह मोहम्मद जो है यहाँ से भागा है, भागते भागते ऊपर की तरफ गया है रूस की तरफ, तो रूस की सेनाओं ने इसकी सहायता करनी चाहिए, लेकिन जो मंगोल सेना है, मंगोल सेनाओं ने रूस की सेना को भी हरा दिया है और ऐसे करके इन्होंने ऊपर जो है अजरबैजान, क्रीमिया, यहाँ पर इन्होंने इन सेनाओं को हराया है और कैस्पियन सागर को इन्होंने घेर लिया है। ये बात यहाँ पर बताई गई है, हालांकि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, कहानी है ये, वो आपने सुन ली होगी। इसके अलावा सेना की जो दूसरी टुकड़ी थी ये कहाँ तक गई है? दूसरी टुकड़ी ने सुल्तान के पुत्र जलालुद्दीन का अफगानिस्तान और सिंध प्रदेश तक पीछा किया है। फिर आगे इनकी मंशा जो थी भारत, उत्तरी भारत तक आने की थी, लेकिन ये नहीं आए हैं। तो ये बोला गया है सिंधु नदी के तट पर चंगेज खान ने उत्तरी भारत और असम मार्ग से मंगोलिया वापस लौटने का विचार किया, परंतु असह्य गर्मी, प्राकृतिक आवास की कठिनाइयों और उसके शमन निमित्तज्ञ द्वारा किए गए अशुभ संकेतों के आभास ने उसे अपने विचारों को बदलने के लिए बाध्य किया। यानी कहने का मतलब ये था कि इस समय उत्तर भारत में काफ़ी गर्मी पड़ रही थी और ये लोग ठंडे इलाकों के निवासी थे, तो इस वजह से इसने उस समय उत्तर भारत का अभियान नहीं किया है। हालांकि इसकी जो सेना है वो सिंध प्रदेश तक तो आई है, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाई, आगे नहीं बढ़ी, गर्मी के चलते आगे नहीं बढ़ी है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। देखिए हम लोगों ने यहाँ पर चौदहवां पॉइंट और चौदहवें का सब पॉइंट नोट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ों का जिक्र और किया गया है, मंगोलों द्वारा किए गए विनाश का आकलन। तो जैसे निसापुर है, निसापुर, निसापुर के बारे में बताया गया कि बारह सौ बीस ईस्वी में निसापुर पर आधिपत्य करने में सत्रह लाख सैंतालीस हजार, जबकि बारह सौ बाईस ईस्वी में हिरात पर आधिपत्य करने में सोलह लाख, बारह सौ अट्ठावन में बगदाद पर आधिपत्य करते समय आठ लाख लोगों का वध किया गया। यानी कितनी बड़ी संख्या में लोग मारे गए हैं। छोटे नगरों में सापेक्षिक रूप से कम नरसंहार हुआ। नासा में सत्तर हजार, बहाग जिले में सत्तर हजार, कोहिस्तान प्रांत में के तूर नगर में बारह हजार लोगों को। तो आप समझ सकते हैं इसी वजह से ऐसा कहा जाता था, ऐसा लोग मानते थे कि ईश्वर ने चंगेज खान को दंड देने के लिए भेजा है, ऐसा कहा जाता था। यानी ये ईश्वर का दंड है अपने आप में। तो इसी वजह से कहा जाता था क्योंकि ये जहां भी जाती थी इसकी सेनाएं मार काट कत्लेआम, यानी पूरे के पूरे नगर को उजाड़ देती थी। अपने जीवन का अधिकांश भाग युद्धों में व्यतीत करने के बाद बारह सौ सत्ताईस में चंगेज खान की मृत्यु हो गई है। तो आप इसके बाद इसके जो उत्तराधिकारी रहे हैं उन्होंने इसके साम्राज्य का फिर विस्तार किया। उनके बारे में हम लोग Part-2 में डिस्कस करेंगे, Part-1 में हम यहीं पर एंड कर देंगे। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, पंद्रहवां पॉइंट अब आप लिखेंगे, इसमें लिखेंगे अपने जीवन का अधिकांश भाग युद्धों में व्यतीत करने के बाद बारह सौ सत्ताईस में चंगेज खान की मृत्यु हो गई।
अब इसकी सेना के बारे में कुछ चीज़ें और बताई गई हैं, क्यों इसकी सेना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग थी, कैसे ये सभी प्रदेशों को विजित करते गए। तो बताया गया कि मंगोल और तुर्कों के घुड़सवारी कौशल ने उनकी सेना को गति प्रदान की थी। घोड़े पर सवार होकर उनकी जो तीरंदाजी का कौशल है अद्भुत था। और ये जो कौशल था इन्होंने, क्योंकि ये शिकारी संग्राहक समाज से आते थे, तो ये कौशल इन्होंने जो है जंगलों में पशुओं को आखेट करते समय प्राप्त किया था। इससे भी इन्हें युद्ध लड़ने में, युद्ध जीतने में काफ़ी मदद मिली। इसके अलावा एक खास बात इनकी और रही है, वैसे तो जो अधिकांश शासक होते थे वो शीत ऋतु में कोई अभियान नहीं करते थे, लेकिन इनकी खास बात ये थी ये शीत ऋतु में अभियान करते थे। इसका फायदा ये होता था कि शीत ऋतु में जो नदियां होती थी वो जम जाती थी, और नदियां जब जम जाती थी तो नदियों के ऊपर घोड़े दौड़ाने में नदियों का इस्तेमाल ये हाईवे की तरह करते थे, राजमार्गों की तरह करते थे। तो उन्होंने घोर शीत ऋतु में युद्ध अभियान प्रारंभ किए और उनके नगरों और शिविरों में प्रवेश करने के लिए बर्फ से जमी हुई नदियों का राजमार्गों की तरह प्रयोग किया। यानी आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा दिमाग इन्होंने लगाया। और जब लोग शीत ऋतु में बाहर, घर से बाहर निकलना ही बंद कर देते थे, उस समय इन्होंने अभियान किए हैं और ये भी इनकी सफलता का एक महत्वपूर्ण कारण रहा है। तो यहाँ पर अब आप लोग सोलहवां पॉइंट आप लिख लीजिए। इसमें आप लिखेंगे मंगोलों और तुर्कों के घुड़सवारी कौशल ने चंगेज खान की सेना को गति प्रदान की थी। यहाँ पर उसकी क्या लगा लेना, चंगेज खान, चंगेज खान की सेना को गति प्रदान की थी। इसी में सब पॉइंट, घोड़े पर सवार होकर उनकी तीरंदाजी का कौशल अद्भुत था। इसी में सोलह में सेकंड सब पॉइंट, उन्होंने घोर शीत ऋतु में युद्ध अभियान प्रारंभ किए और बर्फ से जमी हुई नदियों का राजमार्गों की तरह प्रयोग किया। तो इसी के साथ आपका जो है Part-1 कंप्लीट हो जाता है। Part-2 में इसके जो उत्तराधिकारी हैं, उत्तराधिकारियों ने क्या-क्या किया है, उत्तराधिकारियों ने राज्य का विस्तार कैसे किया है, क्या-क्या परिवर्तन आए हैं चंगेज खान के जाने के बाद, वो सारी चीज़ें हम Part-2 में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ तक कि आपने नोट्स भी बना लिए होंगे, अध्याय भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।